नमस्कार बच्चों, मैं Sangita Bhalerao मैडम, कक्षा सातवीं बी और सी के बच्चों को गणित पढ़ाती हूँ। देखो बच्चों, हम लोग अभी घातांक का दूसरा नियम पढ़ने वाले हैं। घातांक का दूसरा नियम है समान आधार वाली घातांकित संख्याओं का भागाकार। तो देखो समान आधार वाली घातांकित संख्याओं का भागाकार किस तरह से किया जाता है। देखो उदाहरण के लिए मैंने गणित लिया है, तीन का चौथा घात भागे तीन का दूसरा घात। देखो यहाँ पर आधार दोनों के समान है और उनके जो घातांक है उनका क्या करना है वो हमें समझ लेने का है। अभी इसके लिए देखो तीन का चौथा घातांक भागे तीन का दूसरा घातांक, इसका मतलब होता है तीन बटे तीन का चौथा घातांक बटे तीन का दूसरा घातांक। अभी तीन का चौथा घातांक का मतलब होता है तीन का चार बार गुना करना, यानी तीन गुना तीन गुना तीन गुना तीन बटे तीन का दूसरा घातांक, इसका मतलब होता है तीन गुना तीन। अभी यहाँ पर देखो दोनों का अंश और हर के रूप में है, इसलिए जितने हर में है उतने ही अंश में हो गए तो उनको कट करने का है। तो यहाँ पर देखो, यहाँ पर ये तीन कट गया, यहाँ पर तीन कट किया, यहाँ का एक तीन कट गया और यहाँ पर भी एक तीन कट गया। तो यहाँ पर अभी हर में कोई भी नहीं बाकी रह गया, लेकिन यहाँ पर अंश में तीन गुना तीन बाकी है, इसलिए तीन गुना तीन हो गया। तो देखो तीन गुना तीन का यानी तीन का कितनी बार गुना किया है, दो बार, इसका मतलब तीन का दूसरा घातांक। तो इसका ही मतलब होता है कि तीन का चौथा घातांक भागे तीन का दूसरा घातांक, इसका मतलब होता है कि अगर आधार समान होगा तो एक ही आधार लेने का है और उनके जो घातांक होंगे तो उन उनका घटाव करने का है। तो इसलिए तीन का चार भागे चार घटे ऋण दोन बराबर तीन का दूसरा घातांक। तो यहाँ पर किस तरह से तीन का दूसरा घातांक आया यह मैंने आपको हल करके समझाया है और यहाँ पर उसका नियम दिया है कि जब कोई आ, किसी समान आधार वाली संख्याओं का भागाकार किया है तो उनके घातांक का घटाव करना चाहिए। तो यहाँ पर वो नियम बताया है। तो इस तरह से ये दूसरा नियम मैंने आपको बताया। उसी तरह कुछ नियम जो है वो जो किताब में दिए हैं वो हम लोग देखने वाले हैं। उसके बाद देखो आगे का नियम है ए का शून्य घातांक, इसका अर्थ क्या होता है। देखो ए का शून्य घातांक, इसका मतलब देखो ए बराबर शून्य नहीं होना चाहिए, इसका मतलब ये ये जो है वो परिमेय संख्या है, तो यहाँ पर शून्य नहीं होना चाहिए, लेकिन उसका घातांक अगर शून्य होगा तो क्या करना चाहिए। तो जैसे देखो ए का एम घातांक भागे ए का एम घातांक ये बराबर कितना आता है, एक। कैसे एक आता है, तो देखो यहाँ पर ए का एम घातांक भागे ए का एम घातांक, तो देखो यहाँ पर दोनों के आधार समान है, आधार समान होंगे तो घातांक का क्या करना चाहिए, घटाव करना चाहिए। इसका मतलब यहाँ पर एम ऋण एम, एम ऋण एम किया तो कितना आएगा, शून्य आएगा। तो इसका मतलब ए का कितना घात आएगा, शून्य घातांक। तो ए का शून्य घातांक का मतलब होता है एक।
उसी प्रकार देखो ए का एम घातांक बटे, तो देखो यहाँ पर ए का एम ऋण एक, मतलब देखो दोनों का आधार समान है इसलिए एक आधार लिया है और दोनों के घातांक का घटाव किया है। तो एम में से एम घटाव किया तो कितना होगा, ए का शून्य घातांक। तो देखो ए का शून्य घातांक का मतलब होता है एक। दूसरा नियम है ए का ऋण एम का अर्थ क्या है, तो देखो ए का ऋण एम इसका मतलब क्या है, तो देखो ए का ऋण एम बराबर ए का ऋण एम गुना एक, गुना एक क्यों किया है, तो गुना एक का मतलब होता है, तो यहाँ पर ए का भी एम घातांक भागे ए का एम घातांक, मतलब ये समान आधार वाली घातांकित संख्याओं का भागाकार किया यहाँ पर। तो फिर यहाँ पर देखो ए का एम ऋण एम घातांक गुना ए का एम घातांक बटे ए का एम घातांक। तो फिर यहाँ पर देखो दोनों के आधार समान है इसलिए एक ही आधार ले लिया ए, और उसके बाद उनके घातांक का क्या करना है, जब यहाँ पर गुना किया है मतलब समान आधार वाली संख्याओं का गुना होगा तो उनके घातांक का जोड़ करना है, इसलिए ऋण एम धन एम, देखो यहाँ पर ऋण एम धन एम बटे ए का ये एम घातांक। तो देखो ए ऋण एम और धन एम कितने क्या हो गए, शून्य हो गए, इसलिए ए का शून्य घातांक बटे ए का एम घातांक। तो देखो ए का शून्य घातांक का मतलब होता है एक और ए का एम घातांक का मतलब एक, तो इसलिए उत्तर आ गया एक बटे ए का एम घातांक। यानी देखो ए का ऋण एम घातांक अगर होगा तो उसका मतलब होता है एक बटे ए का एम घातांक। तो ये इस तरह से हमें हल करने का है। उसके बाद आता है ए का ऋण एम घातांक बराबर एक बटे ए का एम घातांक, ये हमें यहाँ पर हम लोगों ने सीख लिया है। तो इसीलिए ए का ऋण एक घातांक होगा तो उसका उत्तर होगा एक बटे ए। इसका कारण क्या है, तो ए गुना एक बटे ए का एक घातांक, क्योंकि ए एकम ए और ए बटे ए, तो ए एकम ए, ए एकम ए, तो यहाँ पर उत्तर आएगा ए। इसका मतलब ए गुना ए का ऋण एक घातांक बराबर कितना होता है ए, क्योंकि ए का ऋण घातांक यह ए का गुणात्मक प्रतिलोम है, इसीलिए पाँच बटे तीन का गुणात्मक प्रतिलोम संख्या क्या होगी, तीन बटे पाँच होगी। इसीलिए समझ लो पाँच बटे तीन का ऋण एक घातांक होगा तो उसका उत्तर आएगा तीन बटे पाँच। तो इस तरह से मतलब उसका सिर्फ गुणात्मक प्रतिलोम संख्या करनी है। देखो उसके बाद आता है चार बटे सात का ऋण तीन, इस घातांकित संख्या का अभी अध्ययन करेंगे। तो देखो चार बटे सात का, हाँ चार बटे सात का ऋण तीन घातांक, यानी क्या चार का कितना, तो यहाँ पर चार बटे सात, देखो इसकी गुणात्मक प्रतिलोम संख्या क्या आएगी, तो एक बटे चार बटे सात, एक बटे चार बटे सात आएगी। तो फिर यहाँ पर उसका कितनी बार गुना करने का है, तीन बार गुना करने का, इसलिए एक बटे चार बटे सात, चार गुना चार बटे सात गुना चार बटे सात। तो देखो एक का तीन बार गुना किया तो उत्तर एक ही आएगा। अभी चार का तीन बार गुना किया तो चार चौक सोलह और सोलह चौक चौंसठ, और सात का तीन बार गुना किया तो तीन सौ तिरालीस। तो फिर अभी एक बटे चौंसठ बटे तीन सौ तिरालीस, इसका गुणात्मक प्रतिलोम संख्या करने की, तो गुणात्मक प्रतिलोम संख्या क्या आएगी? तीन सौ तिरालीस बटे चौंसठ। अभी तीन सौ तिरालीस जो है वो किसकी आ, किसकी संख्या, कौन सी संख्या का घन है? तो सात का घन है, यानी सात के तीन बार गुना किया तो तीन सौ तिरालीस आता है। और चौंसठ कौन सी संख्या का है? तो चार का, चार का तीन बार गुना किया तो चौंसठ आता है। तो इसीलिए उत्तर आ गया सात बटे चार का तीन घातांक। यानी देखो चार बटे सात का जब ऋण तीन घातांक होता है तो उसका उत्तर हमें क्या निकालना है? तो उसका प्रतिलोम संख्या तैयार करनी है, गुणात्मक प्रतिलोम संख्या, और उसको हाँ घातांक जो है वो धन रूप धन संख्या देने की है। तो इस तरह से हम लोगों ने यह देखा है। तो इस तरह से हम लोगों ने कुछ नियम जो है यहाँ पर हल किए हैं। तो इसके बारे में और जानकारी जो है वो हम लोग अगले वीडियो में देखेंगे। धन्यवाद।